तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे obtaining the foreign gene product, यानी कि जो जीन या जो एलियन डीएनए हम लोगों ने क्लोनिंग वेक्टर के थ्रू किसी भी बैक्टीरिया, प्लांट या एनिमल सेल के अंदर ट्रांसफ़र किया है, अब वो वहाँ जा कर के मल्टीप्लिकेशन करेगा, मल्टीप्लाइड होगा, और जो हम डिजायर्ड प्रोडक्ट जिस चीज़ के लिए हमने उस एलियन डीएनए को डाला था वो अब प्रोड्यूस होगा, क्योंकि वो जो एलियन डीएनए है जो किसी एक खास प्रोटीन या किसी भी चीज़ के लिए जिम्मेदार है, अमीनो एसिड के लिए, उसका वो प्रोडक्शन करेगा। और तो ये चीज़ अब जो रिकम्बिनेंट डीएनए है वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा डिजायरेबल प्रोटीन के लिए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो रिकम्बिनेंट डीएनए है उसको हम लोग जब हेट्रोजीनस होस्ट के अंदर एंटर कराते हैं रिकम्बिनेंट डीएनए के फॉर्म में, जब वो चीज़ वो जीन एंटर होगा तो वहाँ पे वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, और एक्सप्रेस किस फॉर्म में करेगा, प्रोटीन के फॉर्म में। तो इस प्रोटीन को जो कि रिकम्बिनेंट डीएनए के थ्रू या एलियन डीएनए के ऐड होने के बाद प्रोड्यूस होती है, चूँकि ये रिकम्बिनेंट डीएनए के थ्रू बन रही है इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं recombinant protein. तो ये recombinant protein है कि जो protein recombinant DNA after recombinant DNA formation produce हो रही है उसको हम लोग recombinant protein बोलेंगे। और आप जानते हैं कि कोई भी जीन है जब अपने आप को एक्सप्रेस करेगी तो एक्सप्रेस किस फॉर्म में करेगी, प्रोटीन के फॉर्म में, एमिनो एसिड या प्रोटीन के फॉर्म में ही अपने आप को एक्सप्रेस करती है। जितने भी बॉडी के अंदर हमारे जीन हैं वो कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, जीन एक्सप्रेशन का मतलब ही है कि वो डिजायरेबल प्रोटीन को प्रोड्यूस करे। तो recombinant DNA produces recombinant protein. तो इस तरह से हम लोग जिस प्रोटीन को हमें प्रोड्यूस कराना है उस चीज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं, उस जीन को आइडेंटिफाई करते हैं, उसको फिर ऐड करते हैं, फिर उसके बाद उसका मल्टीप्लिकेशन कराते हैं और फिर उस डिजायरेबल प्रोडक्ट को हम लोग प्रोड्यूस करते हैं होस्ट सेल के अंदर। तो इस तरह से ये पूरी प्रोसीजर है और इस तरह से क्लोनिंग का जो मेन पर्पज होता है वो अल्टीमेटली यही है कि हम लास्ट में उस डिजायरेबल प्रोटीन को अचीव करें, प्रोड्यूस करें।